दिल्ली की जन्ता कहती है कि वो इमानदार हैं और उनको फिर से चुनके भीचती है तभी वो दिल्ली की मुख्यमंदी की कुर्सी में बेखे हैं भारतिय जन्ता पार्टी की उत्तर प्रदेश सरकार ने बिजली के कनेक्शन के दाम धाई सो गुना बढ़ा दिये हैं भारतिय जन्ता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में गरीब परिवार जो एक किलो वाट के छोटे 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 कनेक्शन लेते हैं गाउ में रहने वाले परिवार किसान परिवार जो एक किलो वाट के कनेक्शन के लिए पहले मासर बारा सो रुपे देते थे उसको बढ़ाकर तीन हजार रुपे कर दिया है यानि धाई सौ परसेंट की वृद्धी एक छोटा सा एक किलो वाट का बिजली का कनेक्शन पाने के लिए अगर किसी का पाँच किलो वाट का बिजली का कनेक्शन है जो दिल्ली में रहने वाले लोगों के लिए शेहर में रहने वाले लोगों के लिए आम मिडल क्लास लोगों के लिए एक सामान्य बात है पाँच किलो वाट बिजली के कनेक्शन के दाम को भारती जनतापाटी की उत्तरकदेश सरकार ने 118 परसेंट बढ़ा दिया है 7,967 रुपे से 17,165 रुपे कर दिया है यानि 118 परसेंट की वृद्धी एक किलो वाट के कनेक्शन के लिए 200 परसेंट की वृद्धी पाँच किलो वाट के कनेक्शन के लिए 118 परसेंट की वृद्धी और ये वही भारतिय जंता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार है जिसने इस साल गर्मी के मौसम में आठ आठ घंटे के पावर कट लगाए और ये आठ आठ घंटे के पावर कट किसी दूर दराज के गाउं में नहीं लग रहे थे ये आठ घंटे के पावर कट नौईडा में लग रहे थे, गाजियाबाद में लग रहे थे, साहिबाबाद में लग रहे थे, तो भारतिय जनता पाटी का बिजली का क्या मॉडल है? भारतिय जनता पाटी का मॉडल है लंबे लंबे पावर कट और सबसे मेहंगी बिजली यही कारण है कि दिल्ली वालों के लिए बहुत जरूरी है कि वो फिर से अरविंद केजरीवाल जी को चुन के लेके आएं और अरविंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत बनाएं वरना जो आज हम उत्तर स्देश में देख रहे हैं कि महंगी बिजली लंबे लंबे पावर कट वो ही फिर हमें दिल्ली में भी देखने को मिले रहा है आज अर्विंद केजरीवाल जी का क्या बिजली का मॉडल है आम आदनी पाटी की दिल्ली सरकार का क्या बिजली का मॉडल है अर्विंद केजरीवाल का मॉडल है 24 घंटे बिजली और सबसे सस्ती बिजली इस साल दिल्ली में 19 जून को 8400 मेगवाट की पीक डिमांड पर भी दिल्ली में लोड शेडिंग नहीं हुई दिल्ली में पावर नहीं लगे यानि दिल्ली की सरकार अर्विंद केजरीवाल जी की सरकार आम आदनी पाटी की सरकार 24 घंटे बिजली देती है ना सिर 24 घंटे बिजली देती है सबसे सस्ती बिजली देती है दिल्ली में 37 लाख ऐसे उपभोगता है 37 लाख परिवार है जिनका बिजली का पंदरा लाख ऐसे परिवार हैं जिनको बिजली के बिल आधे दाम पर मिलते हैं जो दो सो यूनिट और चार सो यूनिट के बीच में इस्तिमाल करते हैं हमें एक आज आता है कि जी दिल्ली में बिजली सस्ती थोड़ी है आप तो सुर्श सबसिडी दे देते हो इसलिए मैं आपके पास आकड़े लेकर आई हूँ कि चार सो यूनिट के उपर का बिजली का बिल जहां पर दिल्ली की सरकार कोई सबसिडी नहीं देती अगर आप उसको भी भारती जंता पार्टी शासित सरकारों से कंपेर करेंगे तो दिल्ली में सबसे सस्ती बिजली मिलती है चार सो यूनिट का बिल दिल्ली में नौ सो असी रुपे का आता है वही 400 यूनिट का बिल गुजरात में एहमदाबाद में 244 रुपे आता है खर्याना में गुर्दाओं में जहां पर भी भास्तिय जनता पार्टी की सरकार है 2300 रुपे आता है उत्र फ्रदेश में 2900 रुपे आता है मद्य प्रदेश में 3800 रुपे आता है और महराश्ट्रा में 4,460 रुपे बिजली का बिल आता है यानि मद्यप्रदेश में महराश्ट्रा में जहां पे भारती जन्तापाटी की सरकारे हैं वहां पर 400 यूनित बिजली का बिल दिल्ली से 4 गुना जादा आता है यानि लंबे लंबे पावर कट और सबसे महंगी बिजली ये है भारतीय जन्तापाटी का मॉडल इसलिए मैं आज सभी दिल्ली वालों से ये कहना चाहती हूँ कि जब फरवरी में चुनावाएगा दिल्ली वालों को मिलकर फिर से अर्विन केजरिवाल जी को मुख्यमंत्री बनाना है आम आदनी पाटी की सरकार बनानी है तभी दिल्ली में 24 गंटे बिजली और सबसे सस्ती बिजली आएगी आने वाले चार महीनों में जब तक मेरे पास दिल्ली के मुख्यमंत्री होने की जिम्मेदारी है मैं भी दिल्ली वालों की रक्षा करने का पूरा प्रयास करूँगे क्योंकि मुझे पता है कि आने वाले चार महीने में भी भारतिय जंता पार्टी अपने एलजी साहब के माध्यम से कोई ना कोई शड्यंत्र जरूर रचेगी जो उन्होंने उत्तर प्रदेश में किया है जो वो अपने सारे राज्यों में करते हैं महेंगी बिजली देने का लेकिन मैं आदमी पार्टी की तरफ से अर्विंद केजरिवाल जी की तरफ से दिल्नी वालों को ये वादा करती हूं कि हम दिल्नी वालों के बिजली के बिल नहीं बढ़ने देंगे धन्यवाल जब अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने इस्तीफे की घोशना करी तो उन्हों ने कहा कि उनके लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है और आप याद करिए कि सुप्रीम कोट ने अपने फैसले में केंद्र सरकार और उनकी एजनसीज को उनके मूपर तमाचा मारा और कहा कि अर्विंद केजरिवाल जी की घिरफतारी दुर्भावना के तहट हुई केंद्र सरकार की एजनसीज पिंजने में बंद एक तोटे की तरह है अगर कोई और मुख्यमंत्री होता अगर कोई और नेता होता तो वो मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता है लेकिन ये अर्विंद केजरिवाल जी है जिनोंने इमानदारी की नेतिकता की एक नई मिसाल इस देश की राजनीती में स्थापित की है जिनोंने कहा है कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है मेरे लिए सिर्फ अदालत का फैसला काफी नहीं है मैं जनता की अदालत में जाऊंगा और इस जनता की अदालत की शुरुआत लोगों के बीच जाने की शुरुआत अर्विंद केजरिवाल जी इस संडे से कर रही है जंतर मंतर से कर रही है और वो दिल्ली वालों के बीच में जाकर यही एक बात रखेंगे कि दिल्ली की जंता बताए कि क्या वो सोचती है अर्विंद केजरिवाल जी इमानदार है के नहीं है और अगर दिल्ली की जंता कहती है कि वो इमानदार है और उनको फिर से चुनके भेजती है तभी वो दिल्ली की मुख्यमंतरी की कुर्सी पर बैठेगी